ये जीवन में कभी भी तृणमूल के कार्यकर्ताओं ने नहीं सोचा होगा कि जिस कम्युनिस्ट पार्टी के नेताओं ने ममता बंदोपाध्याय के बाल खींचकर सड़क पर उन्हें अपमानित किया, उसी कम्युनिस्ट पार्टी के संरक्षण में एक दिन ममता बंदोपाध्याय जी जाएंगी। पश्चिम बंगाल के congress के उन कार्यकर्ताओं ने कभी कल्पना नहीं की होगी कि जिस ममता बंदोपाध्याय के हाथ congress के कार्यकर्ताओं के खून से सने हैं, वही हाथ एक दिन राहुल जी के सर पर दिखाई देगा। ये कल्पना तो तमिलनाडु की जनता ने भी नहीं की होगी कि जिस डीएमके पार्टी को 1990 के दशक में congress के शीर्ष नेतृत्व ने स्वर्गीय राजीव गांधी जी की हत्या में सहयोग देने का आरोप लगाया, एक दिन उसी डीएमके के साथ गांधी खानदान के नेतृत्व में रिश्ते congress पार्टी के और मधुर होंगे। राष्ट्र ने देखा ममता जी ने लालू जी के चरण स्पर्श किए, लेकिन लालू जी ना जनता भूली ना निश्चित आप। आपके दावों की पोल खोलते हुए एक श्वेत पत्र जारी किया था। राष्ट्र ये भी नहीं भूलेगा कि विपक्ष के नेता शरद पवार जी ने सोनिया जी के नेतृत्व पर किस प्रकार की टिप्पणी की थी। मैं विशेष आभार व्यक्त करती हूं कि ममता जी ने अपने उचित भाव तब प्रस्तुत किए जब उन्होंने कहा कि अगर राहुल गांधी विपक्ष के लीडर बन गए तो नरेंद्र मोदी को पुनः 2024 में प्रधानमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकता। स्वार्थ का ये गठबंधन जिसके निशाने पर है हिंदुस्तान, ये राजनीतिक दल जब भी इकट्ठे आए, भ्रष्टाचार लाए, परिवारवाद लाए और राष्ट्र की आर्थिक प्रगति को संकुचित करने का अपने संग आरोप लेते आए। Ladies and gentlemen, it is said that wolves hunt in packs. A political pack met in Patna. Their prey is the future of India. It is ironical that Trinamool Congress Party members today witnessed bonhomie between Mamata Bandyopadhyay and that Communist Party, the leadership of which was particularly known for dragging Mamata Bandyopadhyay by her hair, especially when she tried to speak for the people of Bengal. It is ironical that the Congress leadership at the center shakes hands with Mamata Bandyopadhyay, the TMC leadership whose hands are sullied by the blood of Congress workers in the state of West Bengal. That it is known in the late 90s, the Congress leadership had accused the DMK leadership of contributing to circumstances that led to the assassination of Sri Rajiv Gandhi.
begs the question, at what cost will the Gandhi family do its politics? While the nation was recently witness to Mamata Bandyopadhyay ji pay reverence to Lalu ji, I'm sure neither the nation nor Lalu ji has forgotten how Mamata Bandyopadhyay presented a white paper describing in detail the incapacities of Lalu ji as a minister in the center. It is interesting that Mamata Bandyopadhyay has been extremely prophetic when she said that if Rahul Gandhi is the leader of the opposition, then it is certain that Narendra Modi will yet again be elected as Prime Minister. Like I said, wolves hunt in pack. The prey today that they have decided will be the future of India. I leave the floor open for questions, please.
Asif ANI.
स्मृति जी, विपक्ष का बैठक था, arvind kejriwal गए थे, लेकिन अध्यादेश को लेकर के वो कह रहे congress साथ नहीं देती तो हम आगे से किसी भी बैठक में नहीं आएंगे। उसी के साथ एक जुड़ता हुआ प्रश्न है कि महबूबा मुफ्ती कह रही कि जो देश 370 जम्मू एंड कश्मीर से हटाओ, आगे देश में भी इसी तरह से कुछ हो सकता है।
आपके दो प्रश्न हैं, दोनों का अलग-अलग जवाब है। आम आदमी पार्टी का गठबंधन की शुरुआत में ही गठबंधन को पॉलिटिकली ब्लैकमेल करना इस बात का संकेत है कि इस अनहोली अलायंस के साथ क्या पॉलिटिकल अनहोनी होने वाली है। जहां तक महबूबा मुफ्ती जी का सवाल है, श्रीमती सोनिया गांधी को स्पष्ट करना होगा कि क्या श्रीमती सोनिया गांधी और उनका परिवार पुनः भारत का विभाजन चाहता है।
Yatindra TV 18।
मेरा एक सवाल है, जब प्रेस कॉन्फ्रेंस हो।
हो रही थी और सीताराम येचुरी का नंबर आया तो mamata banerjee उनके बोलने की वजह से नाराज दिखाई दी और उनके बोलने से पहले वो पीसी छोड़कर चली गई। दूसरा सवाल एक है कि लालू प्रसाद यादव ने rahul gandhi के ऊपर बोला कि अब उनको शादी कर लेनी चाहिए, उनकी मम्मी सोनिया भी उनको कहती है शादी के लिए। तो क्या लगता है इससे विपक्षी एकजुटता कहीं नजर आएगी या पहले ही पोस्टर पर?
आपने ममता जी के विपक्ष की प्रेस कॉन्फ्रेंस में नाराजगी का उल्लेख किया। स्वार्थ शायद इतना भी बड़ा नहीं है कि वो ना भूली हो कैसे उनके बाल से उनको घसीट कर कम्युनिस्ट पार्टी ने नवान्नों में उनके अपमान किया। अगर थोड़ा भी स्वाभिमान बचा है तो वो निश्चित रूप से कम्युनिस्ट पार्टी के साथ समझौता नहीं करेंगे। लेकिन अगर समझौता किया तो ये इस बात का संकेत है कि ममता जी के लिए उनका पॉलिटिकल स्वार्थ उनके निजी स्वाभिमान से बढ़कर है।
Any question? Amod Rai, TV nine.
Akhilesh Yadav ने कहा कि ये नवजागरण है और बिहार से इसकी शुरुआत हो रही है, हम सब मिलकर देश को बचाने के लिए अपना स्वार्थ कम करके लड़ेंगे।
जिनका जागरण उत्तर प्रदेश में ना हुआ हो, वो बिहार में जाके नवजागरण की बात करें, ये हास्यास्पद है।
Neeraj Pandey, ABP.
स्मृति, पहली ही बैठक में arvind kejriwal नाराज दिखे, mamata banerjee कम्युनिस्ट से नाराज हुई। क्या आपको लगता है कि ये पहली ही बैठक विपक्ष की एकता को खंडित करने वाला दिखाई पड़ता है?
नीरज जी, जैसे कि मैंने कहा, ये गठबंधन स्वार्थ का है। हम कतई भ्रमित न हों। निशाने पर मोदी नहीं, भारत की तिजोरी है। धन्यवाद।
राहुल की शादी की।
आप smriti irani को सुन रहे थे, केंद्रीय मंत्री, और उन्होंने आज जो विपक्ष की बड़ी बैठक patna में हुई उस पर चुन चुन कर हमले किए। उन्होंने याद दिलाया कि कैसे ये mamata banerjee और congress पार्टी एक साथ आ सकते हैं। जिन mamata banerjee का अपमान congress पार्टी ने किया, उनके बाल पकड़कर घसीटा था। लेफ्ट और ममता कैसे एक साथ आ सकते हैं? शरद पवार ने कभी सोनिया गांधी के नेतृत्व पर सवाल उठाए थे उनके विदेशी मूल को लेकर के, वो कैसे साथ दे सकते हैं उसी congress पार्टी का। ऐसे ही लालू यादव, nitish kumar, जिनको congress पार्टी ने इमरजेंसी के दौर में जेल में डाला, आज वही दोनों congress की अगुवाई में चुनाव लड़ने के लिए तत्पर दिखाई दे रहे हैं। आम आदमी पार्टी पर बीजेपी ने कहा कि पहले ही दिन से आम आदमी पार्टी ने इस गठबंधन के नाम पर ब्लैकमेल करना शुरू कर दिया है। तो आप समझ सकते हैं कि आगे जाकर इस गठबंधन का क्या हश्र और क्या अंजाम होने जा रहा है। स्मृति, smriti irani ने यह भी कहा कि यह अनैतिक गठबंधन है, अनहोली अलायंस है, और जो अलायंस अनहोली है उसके साथ अनहोनी होना तय है। यानी भविष्य में इस गठबंधन का आ, की क्या रूपरेखा रहेगी यह साफ समझा जा सकता है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें IndiaTV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।